नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मकान बनवाते समय जरूर ध्यान रखें वास्तु के इन 7 नियमों को अवश्य जान ले। वास्तु शास्त्र के अनुसार घर बनाने में काफी सहूलियत मिलेगी। घर का सपना हर किसी का होता है। घर में हमें आराम, सुख और शांति प्राप्ति होती है। वास्तु शास्त्र में कहा गया है कि अगर घर का वास्तु सही है तो घर में रहने वालों सभी सदस्यों की तरक्की होती है। वहीं घर में वास्तु दोष होने पर जीवन में तमाम तरह की परेशानियां और बाधाएं आने लगती है। आइए जानते हैं घर का वास्तु कैसा होना चाहिए। वास्तु अनुसार घर का मुख्य दरवाजा पूर्व या उत्तर दिशा, सूर्योदय की दिशा होने की वजह से इस तरफ से सकारात्मक व ऊर्जा से भरी किरणें हमारे घर में प्रवेश करती है। घर के मालिक की लंबी उम्र और संतान सुख के लिए घर के मुख्य दरवाजे और खिड़की सिर्फ पूर्व या उत्तर दिशा में होना शुभ माना जाता है। वास्तु अनुसार घर का पूजा घर उत्तर पूर्व। घर में पूजा का स्थान सबसे अहम होता है। वास्तु के अनुसार देवी देवताओं के लिए उत्तर पूर्व की दिशा अच्छी मानी जाती है। इस दिशा में पूजा घर स्थापित करें। पूजा घर से सटा हुआ या ऊपर या नीचे की मंजिल पर शौचालय या रसोई घर नहीं होना चाहिए। ईशान दिशा के नाम से जानी जाने वाली यह दिशा जल की दिशा होती है। इस दिशा में बोरिंग, स्विमिंग पूल, पूजा स्थल आदि होना चाहिए। घर के मुख्य द्वार का इस दिशा में होना वास्तु की दृष्टि से बेहद शुभ माना जाता है। वास्तु शास्त्र के अनुसार घर की रसोई दक्षिण पूर्वी। रसोई घर के लिए सबसे शुभ स्थान आग्नेय कोण यानी दक्षिण पूर्वी दिशा है। इस दिशा में रसोई घर का स्थान होने से परिवार के सदस्यों सेहत अच्छी रहती है। यह अग्नि की दिशा है, इसलिए इसे आग्नेय दिशा भी कहते हैं। इस दिशा में गैस, बॉयलर, इन्वर्टर आदि होना चाहिए। इस दिशा में खुलापन अर्थात खिड़की, दरवाजे बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए। इससे अलावा उत्तर पश्चिम दिशा में भी रसोई घर का निर्माण सही है। वास्तु अनुसार शयन कक्ष की दिशा। शयन कक्ष के लिए मकान की दक्षिण पश्चिम, नैऋत्य या उत्तर पश्चिम, वायव्य में होना चाहिए। शयन कक्ष में बेड के सामने आईना और दरवाजे के सामने पलंग न लगाएं। बिस्तर पर सोते समय पैर दक्षिण और पूर्व दिशा में नहीं होना चाहिए। उत्तर दिशा की ओर पैर करके सोने से स्वास्थ्य लाभ तथा आर्थिक लाभ की संभावना रहती है। वास्तु अनुसार अतिथि कक्ष उत्तर पूर्व या उत्तर पश्चिम दिशा। मेहमानों के लिए अतिथि कक्ष उत्तर पूर्व या उत्तर पश्चिम दिशा में होना चाहिए। वास्तु गणना के अनुसार इस दिशा में अतिथि कक्ष होना उत्तम माना गया है। अतिथि कक्ष को भी दक्षिण पश्चिम दिशा में नहीं बनाना चाहिए। अनुसार शौचालय की दिशा। शौचालय भवन के नैऋत्य यानी पश्चिम दक्षिण कोण में या फिर नैऋत्य कोण व पश्चिम दिशा के मध्य में होना शुभ माना जाता है।
आशा करते हैं कि दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और इसी तरह की वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।